दोस्तों कर आपकी टिकट जो है वो confirm हो चुकी है लेकिन आपको वहाँ पे कोई भी coach की position या फिर seat number देखने को नहीं मिल रहा है सिर्फ और सिर्फ cnf लिखा हुआ रहा है तो आखिर इसके पीछे reason क्या है आपको coach की position और seat number देखने को कम मिलेगा आज की studio मनलोग इसी के बारे में पूरा detail में बात करने वाले हैं साथ के साथ आपको इस video की skip करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है video यहीं से start होने वाला है तो आईए चलिए शुरू कर लेता है सबसे पहले हम आपको बताता हूँ कि आपको आपको coach की position और seat number क्यों नहीं मिला है तो दोस्तों इसके पीछे basically दो ही reason होते हैं अगर आपकी journey date जो है वो बहुत लंबे time की होती है अगर आपकी waiting confirm होती है तो वहाँ पे आपको coach की position और seat number तुरन से देखने को नहीं मिलता है दूसरा reason अगर आपकी coach में बहुत ही जादे waiting चल रही होती है या फिर आपकी train जो है वो बहुत long distance की होती है जैसे कि 2 दिन या फिर 3 दिन तक की होती है तो उसमें क्या होता है कि आपकी जब waiting clear होती है तो वहाँ पे coach की position और seat number आपको देखने को नहीं मिलता है अब हम लोग finally ये समझ लेते हैं कि आपकी coach की position और seat number आपको कब दिया जाएगा तो दोस्तों ये आपको दिया जाएगा chart preparation के time आपको सिर्फ और सिर्फ wait कर लेना है परिशान बिल्कुल भी नहीं होना है जब भी आपकी train का chart prepared होगा आपको coach की position और seat number दोनों ही देखने को मिल जाएगा अब आप ये सोच रहोंगे कि आपकी train का chart कब बनेगा ये आपको कैसे पता चलेगा तो दोस्तों ये आप खुद से पता कर सकते हैं मैंने इसके उपर में पूरा detail में वीडियो बना रखा है आपको इस वीडियो का लिंक इसी वीडियो के नीचे description box में मिल जाएगा तो आप make sure करके उस वीडियो को वहाँ से check out कर लिजेगा मैं मिलता हूँ आप से अगली informative वीडियो के साथ तब तक लिए अपना ख्याल रखिए take care and happy journey